हेलो मेरे प्यारे बच्चे, कैसे हैं आप लोग? I hope जो भी बच्चे आप NEET का एग्ज़ाम दिए हो 2021 में, अभी तक आपने पेपर एनालाइज कर लिया होगा। आंसर की मैंने ऑलरेडी Telegram Channel पे सेंड कर दिया है, तो आप वहाँ से चेक कर सकते हो। आपका जो भी सेट हो, अलग-अलग सेट में क्वेश्चन नंबर अलग होते हैं बट क्वेश्चन सेम ही होते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आंसर चेक कर सकते हो। सारे आंसर्स दिए हुए हैं उसमें, और उसके बाद मार्क्स एनालाइज कर सकते हो। जो बच्चे आप मार्क्स एनालाइज कर चुके हो, अगर आपका मार्क्स कम भी आ रहा है तो डिमोरलाइज नहीं होना है। आपको ये आइडेंटिफाई करना है कि मिस्टेक कहाँ पे हुआ है। क्या आपको कॉन्सेप्ट आता था, आपके पास टाइम का कमी रह गया, या फिर कॉन्सेप्ट ही नहीं आता था आपको, पहली बार इस टाइप के क्वेश्चन आप फेस कर रहे हो। अगर कॉन्सेप्ट नहीं आते, फर्स्ट टाइम आप ऐसे क्वेश्चन फेस कर रहे हो, it means आपको कॉन्सेप्ट बूस्ट करना है। अगर टाइम का लैकिंग था वहाँ पे कॉन्सेप्ट आते हुए, तो आपको क्वेश्चन को विथ टाइमर प्रैक्टिस करना है, सो that आप अपना इंप्रूवमेंट कर पाओ। लेकिन जिन बच्चे का भी मार्क्स 300, 320 के अप्रॉक्स आ रहा है, तो देखो ड्रॉप लेने से क्या होता है। अभी सबसे बड़ा ये कन्फ्यूजन होता है कि अभी हम ड्रॉप लें या फिर इस साल ही कहीं ना कहीं एडमिशन ले लें। तो ये आप पे टोटली डिपेंड करता है। आपको लगता है कि नहीं किसी भी चलो काम चलाओ कॉलेज में एडमिशन ले लेने से हमारा काम हो जाएगा, तो आप वो कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि नहीं नहीं हमें अपना ड्रीम अचीव करना ही है, हमें एमबीबीएस का ही सीट चाहिए, तो फिर आप ड्रॉप लेके प्रिपेयर कर सकते हो। क्योंकि एवरेज जो मार्क्स इंक्रीज होता है ना, वो 200 टू 250 मार्क्स इंक्रीज होता है एवरेज एक साल में। बट अगर आप अच्छे से हार्ड वर्क करो ना, तो ये 300 तक भी पहुंच सकता है। मतलब 200 तो आता ही आता है मिनिमम ड्रॉप लेने के बाद, लेकिन 300, 320 तक भी आप इंक्रीज कर सकते हो। तो अगर आप 300, 320 अभी आ रहा है और 300, 320 से आपको नेक्स्ट ईयर सपोर्ट मिला है, मतलब 620 टू 640 आप मार्क्स सिक्योर कर रहे हो, और 620 टू 640 एक सेफ स्कोर होता है एमबीबीएस के सीट के लिए। तो ज़्यादा पैनिक नहीं होना है, घबराना नहीं है, अपने मिस्टेक को आइडेंटिफाई करो और बस उस पर फोकस करो। और अगर मेरे से एडवाइस मांगोगे तो मैं यही बोलूँगा आपको कि अगर आप 300 मार्क्स भी इस बार सिक्योर करते हो तो बेटर होगा कि आप ड्रॉप लेके अच्छे से पढ़ाई करो, अपने ड्रीम के साथ कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ मत करो। Wish you all the best.